अब खबरों में आगे बढ़ते हुए बात गाजियाबाद की करेंगे, जहां यति नरसिंहानंद विवादित बयान के बाद कार्रवाई के बाद सामने आ रही है। पुलिस ने यति नरसिंहानंद और छोटे भाई पर एफआईआर दर्ज की है। अनिल यादव के बयान के बाद स्थिति तनावपूर्ण। गाजियाबाद पुलिस ने वीडियो का संज्ञान लिया है। पुलिस ने एक एफआईआर दर्ज की है और यति नरसिंहानंद और उसके छोटे भाई अनिल यादव पर एफआईआर दर्ज की गई है। दो अन्य लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है। तो गाजियाबाद पुलिस ने वीडियो का संज्ञान लिया है और साथ ही साथ आपको बताते चलें कि वीडियो का संज्ञान लेते हुए पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है। यति नरसिंहानंद और उनके छोटे भाई अनिल पर एफआईआर दर्ज की गई है। दो अन्य लोगों पर भी एफआईआर दर्ज की गई है। तो गाजियाबाद से पूरी खबर सामने आ रही है और पुलिस ने वीडियो का संज्ञान लेते हुए एफआईआर दर्ज की है। अनिल यादव के बयान के बाद स्थिति जो कि तनावपूर्ण हो गई थी और इस मामले में पुलिस ने यति नरसिंहानंद और छोटे भाई अनिल यादव के बयान के बाद एफआईआर दर्ज की गई है। माफ कीजिएगा, जो पूरा मामला हम आपको बता रहे हैं, जिस तरह से पुलिस ने मामले का संज्ञान लिया और यति नरसिंहानंद और छोटे भाई पर एफआईआर दर्ज हुई है और इस मामले में अनिल यादव के बयान के बाद स्थिति चूंकि तनावपूर्ण हुई थी और इसी का संज्ञान लेते हुए गाजियाबाद पुलिस ने ये कार्रवाई की है और यति नरसिंहानंद और उनके छोटे भाई अनिल पर एफआईआर दर्ज की गई है। जिस तरह से अनिल यादव के बयान के बाद स्थिति तनावपूर्ण हुई है, गाजियाबाद पुलिस ने वीडियो का संज्ञान लिया है। हालांकि News1India इस तरह की किसी भी अफवाह को बढ़ावा नहीं देता है और इसी खबर के आधार पर हमने आपको जानकारी दी है कि गाजियाबाद पुलिस ने वीडियो का संज्ञान लिया है और पुलिस ने एफआईआर भी दर्ज की है। तो जिस तरह से ये जानकारी हमने आपको बताई है और ऐसे में News1India किसी भी अफवाह को बढ़ावा नहीं देता है। साथ ही हम आपसे शांति बनाए रखने की अपील भी करते हैं, क्योंकि मामला जिस तरह से संज्ञान में आया, स्थिति तनावपूर्ण हुई है और ऐसे में पुलिस की ओर से एफआईआर दर्ज की गई है।
इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता जितेंद्र गौतम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जितेंद्र, क्या कुछ पूरा मामला रहा है, क्योंकि जिस तरह से अनिल यादव का बयान आया उसके बाद स्थिति तनावपूर्ण हुई और अब FIR की बात भी सामने आ रही है।
जी बिल्कुल, देखिए बीते दिनों पहले यति नरसिंहानंद ने एक बयान दिया था जिसके बाद से स्थिति तनावपूर्ण हुई थी और इसके बाद खास समुदाय के लोग जो है उनकी गिरफ्तारी को लेकर मांग कर रहे थे। ऐसे में आज के लिए एक खास पार्टी द्वारा और विशेष समुदाय के लोगों के द्वारा गाजियाबाद के जिला कलेक्ट्रेट पर धरना प्रदर्शन करना था और जिसमें उन्होंने कहा था कि यति नरसिंहानंद का पुतला फूका जाएगा, जिसके बाद से ये मामला बढ़ा और यति नरसिंहानंद के जो छोटे भाई अपने आप को बताते हैं अनिल यादव, उन्होंने एक वीडियो जारी किया और साथ में कहा कि अगर यति नरसिंहानंद का पुतला फूका जाता है तो उसके बाद हम भी जो है 9 पुतलों का दहन करेंगे और वह भी विशेष समुदाय से जुड़ा हुआ होगा। जिसके बाद से लगातार ये जो वीडियो बड़ी तेजी से वायरल हुई और पुलिस तक भी पहुंची। स्थिति इतनी तनावपूर्ण हो चुकी थी कि डासना देवी मंदिर पर कुछ खास समुदाय के लोग भी पहुंचे थे। हालांकि पुलिस ने सतर्कता दिखाते हुए उन लोगों को तितर बितर किया और जिसके बाद इस वीडियो को संज्ञान में लेते हुए उन्होंने मामला भी दर्ज किया है। जी।
जी बिल्कुल जितेंद्र, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी के लिए।
हर हर महादेव मित्रों, मैं छोटा नरसिंहानंद अनिल यादव स्वागत करता हूं आप सभी का। एक महत्वपूर्ण विषय के साथ आपके साथ आया हूं। मेरे साथ है रणसिंहानंद गिरी जी महाराज, निर्भयानंद जी और राम स्वरूपानंद जी। सभी यति सन्यासियों के साथ मैं एक मैसेज देना चाहता हूं। आज पूरे देश भर में हमारे गुरुजी के खिलाफ बहुत बड़ा प्रदर्शन हो रहा है। एक तथाकथित बात के लिए उन्होंने एक बात को बहुत बड़ा बमंडर बना दिया है और आज पता चला है कई जगह पुतले फूके गए हैं आसपास। और कल इन्होंने गाजियाबाद के कलेक्ट्रेट पर जो चिरकुट हैं क्षेत्र के, इन्होंने पूरा आह्वान करके लोगों को बुलाया है narsinghanand गिरी जी महाराज का पुतला फूकने के लिए। तो मैं एक बात स्पष्ट कर देना चाहता हूं, यदि गुरुजी का कल पुतला फूका तो आप समझ लेना और सारा प्रशासन ये समझ लेना कि जो बात गुरुजी ने कही है वो अक्षरशः सच होने वाली है। दशहरा के दिन दोनों के पुतला फूकेंगे, मोहम्मद का भी और अली का भी, और अगली बार अबू बकर का भी बनेगा। ये बात समझ लेना। यदि कल पुतला फूका तो शिव शक्ति धाम डासना से पुतला दहन कार्यक्रम अब क्या स्टार्ट होने वाला है। हर हर महादेव।
तो यति नरसिंहानंद विवादित बयान के बाद कार्रवाई, पुलिस ने यति नरसिंहानंद और छोटे भाई पर FIR दर्ज की है। आपको बताते चले कि अनिल यादव के बयान के बाद स्थिति चूंकि तनावपूर्ण हुई थी, इसके बाद गाजियाबाद पुलिस ने वीडियो का संज्ञान लिया। पुलिस ने एक FIR दर्ज की है। यति नरसिंहानंद और उनके छोटे भाई अनिल यादव पर FIR दर्ज की गई है। दोनों अन्य लोगों पर FIR दर्ज की गई है। इसके साथ ही आपको बता दें कि News1India ये आपसे लगातार अपील करता है कि किसी भी तरह की अफवाह में ना आए। पुलिस प्रशासन अपना काम कर रहा है, ऐसे में शांति बनाए रखे। यह बयान चलाने का मकसद यह बिल्कुल भी नहीं है कि News1India किसी तरह की हिंसा को बढ़ावा देता है।